नमस्कार, आप देख रहे हैं Special Coverage News और मैं हूं आपके साथ शिव कुमार मिश्रा। uttarakhand को लेकर बड़ी चर्चा चल रही है, गहन चर्चा है, जहां बागेश्वर धाम शास्त्री भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करने की बात कह रहे हो, तो uttarakhand को हिंदू प्रदेश घोषित करने का एक अभियान चलाया जा रहा है। बात चाहे हल्द्वानी की हो या फिर मजार को हटाने को हो या फिर purola में love jihad बताकर दोनों समुदाय के, दोनों धर्मों के बच्चे शामिल हों जिस घटना में, उसे एक दोनों को एक ही समुदाय का बताकर घटना को तूल दे देना, क्या ये आपसी वैमनस्यता नहीं है? क्या इस सबको बढ़ाने के लिए संविधान हमें इजाजत देता है या फिर संविधान सवाल खड़ा करता है कि हम आपसी भाईचारे की बात करने वाले देश, आपसी भाईचारे की बात करने वाले मुल्क, हम किस ओर चल पड़े हैं? पूरा purola अशांत है। इस घटनाक्रम में बीजेपी अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष भी अपनी दुकान नहीं बचा सके। लोगों को लगा कि जब एक माइनॉरिटी के संघ के अध्यक्ष अपनी दुकान नहीं सुरक्षित कर सकते हैं तो क्या भाजपा के साथ जुड़ने से मुसलमान सुरक्षित होगा? ये मैं नहीं कहता हूं, ये सवाल purola से निकला है। आइए इस सब पर बातचीत करेंगे। मुसलमानों की आवाज, मुसलमानों की शिक्षा, पूरे मुसलमानों के अच्छे कामों को लेकर आगे लेकर चलने वाले IMPar के संयोजक डॉक्टर एम जे खान साहब। खान साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन।
बहुत बहुत शुक्रिया मिश्रा जी।
खान साहब, अभी आ, मैं देख रहा हूं कि uttarakhand को लेकर बड़ी सरगर्मी बहुत तेजी से पल प्रतिपल बदल रही है। अगर हम बात करें तो शुरुआत अगर हम करते हैं हल्द्वानी से लेकर मजार हटाए जाने तक और अब purola, एक घटनाक्रम में एक हिंदू युवक है, एक muslim युवक है, और बार बार अगर उस जिले के पुलिस कप्तान के द्वारा यह ट्वीट किया जाए कि एक समुदाय के दो बच्चे love jihad के चक्कर में पकड़े गए, कैसे देख रहे हैं इस घटना को, हम किस ओर चल पड़े हैं?
मुझे लगता है बड़ा अनफॉर्चुनेट है और मैं निजी तौर पर और IMPar की तरफ से इस बात का हामी हूँ कि ये जो इंटर रिलीजन मैरिजेज होती हैं, इसमें ठीक बात है कि फ्रीडम है सबको, लेकिन बच्चों को भी ये सोचना चाहिए कि पेरेंट्स को एक सामाजिक तौर पे उनकी दुर्दशा हो जाए ऐसे मामलों पे और अपनी लव एंगल स्टोरी को आगे बढ़ाने में, तो दो चीज़ें हैं इसमें। एक जिसमें प्यार मोहब्बत हो जाता है, एक वक्त रहता है, सच्चाई के साथ है मामला, उसमें और शादी बारात करने पे समाज या संविधान रोक नहीं लगा पाता है, लेकिन बच्चों को कम से कम पिता जी के अपने पेरेंट्स की इजाज़त लेनी चाहिए, कोशिश करना चाहिए कन्विंस करके तब आगे बढ़े तो बेहतर रहेगा।
दूसरा है, अगर ऐसा नहीं भी होता है तभी भी उस पर कोई बहुत ज़्यादा आपत्ति नहीं हो सकती है, क्योंकि दोनों की अपनी मर्जी है, दोनों का एक वक्त से मिलना मिलाना है। लेकिन दूसरा एस्पेक्ट है जिसमें एक तरीके से जो लाइन दी जा रही है love jihad की या भगवा लव ट्रैप की, दोनों तरीके से, क्योंकि आज डेटा जो निकल के आ रहा है छोटे टाउन से वो अलग है, जो मीडिया पे दिखाया जा रहा है वो बिल्कुल डिफरेंट है। वो ये है, आज सत्तर परसेंट एक एवरेज में मैं देख रहा हूँ जो फ्लडिंग हो रही इंफॉर्मेशन आ रही है, सत्तर परसेंट से अस्सी परसेंट के बीच muslim समाज की लड़कियां क्रॉस ओवर कर रही हैं, दूसरे धर्म में जा रही हैं, शादी कर रही हैं। तो muslim समाज में एक बहुत ज़्यादा बेचैनी इसको लेके ये कहा जा रहा है कि ये कोई भगवा लव ट्रैप शुरू किया गया है। दुनिया भर से भी हमसे पूछा जाता है कि भाई कोई ऐसा प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है क्या India में कि muslim लड़कियां जो हैं वो शादियां करें निकल निकल के। तो मेरा उसमें ये कहना होता है कि ऐसा नहीं है कि कोई एक प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है, लेकिन सोशल मीडिया है, मोबाइल हाथ में है, ये चीज़ बढ़ रही है। लेकिन मीडिया में जो दिखाया जा रहा है वो इस बीस परसेंट के केसेज में से उठा लिए जाते हैं और उसको कई कई दिन चर्चा में चलाया जाता है। अभी मध्य प्रदेश का सुबह एक केस आया कि एक रुबीना थी, वो फिर धर्म परिवर्तन को रूबी, लेकिन उसमें कोई बुराई नहीं थी। ये था कि पुलिस ने खुद उन दोनों पकड़ के शादी ले जाके मंदिर में करवाया। लेकिन अगर इसमें उल्टा होता, अगर muslim लड़का होता हिंदू लड़की होती, तो पुलिस उनकी दोनों पिटाई करती, जेल में डालती, पूरा मीडिया में कई दिन ट्रायल चलता। तो ये जो दोहरे मापदंड का मामला है वो गलत चल रहा है, और उससे भी ज्यादा बुरा चल रहा है जो मीडिया इसको एक तरफा दिखा रही है और उछाल रही है, जैसे कि कोई पोलराइजेशन का प्रोजेक्ट चल रहा हो इसको लेके। अब आता है मामला आपके uttarakhand का। वहां पे ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है जो आपने भी अपने ओपनिंग रिमार्क्स में कहा है कि दो समुदाय के लड़के, एक कोई नावेद खान या क्या नाम है और एक सैनी समाज का लड़का है राजेश सैनी या क्या नाम है।
एक का जुबेर खान, एक का जुबेर खान नाम है, एक का जितेंद्र नाम है।
ऑफिशियल ट्वीट, करेक्ट, तो ऑफिशियल ट्वीट में इस तरीके से एक गलत इंफॉर्मेशन पेश करना, मुझे लगता है कि राज्य सरकार में जरा भी अगर इसको लेके एक नैतिकता हो तो उसको पुलिस अफसर को कम से कम शोकाज नोटिस देना चाहिए कि भाई आपकी तरफ से ऐसा कैसे हो रहा है, क्योंकि पुलिस को तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन मिलती कौन शामिल है इसमें, और अगर नहीं मिली थी तो इस पर ट्वीट आया कैसे, और ऐसा ट्वीट आया तो इंटेंशनली गलत आया है। तो सिर्फ एक घटना नहीं है इसमें, जब भी ऐसे अलग दो धर्मों के शादियां होती हैं तो अगर muslim लड़का शामिल है तो लव एंगल का और उससे रिलेटेड फिर पूरा का पूरा पुलिस एक्शन से लेके अरेस्ट से लेके मारपीट से लेके मीडिया पे हो हल्ला मचा लेके, जबकि सत्तर से अस्सी परसेंट हमारी मोटी मोटी इंफॉर्मेशन है muslim लड़कियां कर रही हैं इस टाइम पे, तो उस पर एकदम कंप्लीट चुप है।
बिल्कुल
तो एकदम समान चीज अपनानी चाहिए। मैं इसके बहुत फेवर में नहीं हूँ कि भाई ये ऐसा आ, होना चाहिए। मुझे तो इस चीज को लेकर बड़ी चिंता है कि पेरेंट्स पे जो गुजरती है, उनका जो समाज में फेस करना पड़ता है, मुझे लगता है कि थोड़ा शिक्षा घर पे भी होना चाहिए, लेकिन जो सरकारी लेवल पे हो रहा है ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। uttarakhand में एक के बाद एक घटना ऐसी हो रही है जिसपे मुझे लगता है कि पूरी दुनिया भर में इस टाइम पे चर्चा हो रही है, बवेला मच रहा है। तो भारत को एक कट्टर देश के तौर पे, समाज के तौर पे उभरना, मुझे लगता है जो वैदिक धर्म के, हिंदू धर्म के जो फिलासफी है, जो दर्शन है, जो मूल्य है, उसके विरुद्ध काम हो रहा है। जिस देश में, जिस समाज में कट्टरता फैलेगी, आखिर में वो उसी समाज को, उसी देश को बर्बाद कर देगी। पूरे दुनिया का इतिहास उठा के देख लीजिए, शुरू में लगता है हमारी कट्टरता से दूसरा जो है नुकसान में जा रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आप ही नुकसान में जाते हैं।
बिल्कुल
चाहे अफगानिस्तान का ले लीजिए, यमन का ले लीजिए, कहीं का भी दुनिया में उठा के देख लीजिए। जब यूरोप में कट्टरता क्रिश्चियंस में फैली थी, उस टाइम यूरोप बर्बाद हो गया। अब यूरोप बहुत ही लिबरल है, सबके लिए जेनरस है।
बिल्कुल
आज देखिए यूरोप तरक्की कर रहा है। तो हिंदुस्तान जो पहले से इसमें बहुत आगे रहा है, सर्वधर्म सम्मान का मामला सबसे ज्यादा यहाँ रहा है, सभी इस्लाम के फिरके भी बहत्तर के बहत्तर यहाँ इसी देश में, दुनिया में कहीं नहीं है। वहां पे इस लाइन पे अगर समाज जाता है तो मुझे लगता है कि तत्कालिक राजनीतिक लाभ के लिए अगर इस तरीके की चीजें की जा रही हैं तो और ज्यादा शर्मनाक है।
मैं बिल्कुल आपको ठीक वहीं ले चलता हूं, purola गांव। चौबीस वर्षीय व्यवसायी जुबैर खान की एक छोटी सी नादानी या भलमन साहत ने uttarakhand के उत्तरकाशी जिले में स्थित purola गांव में चालीस से ज्यादा muslim परिवारों को, muslim व्यवसायियों को दुकानें और घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया। जुबैर की नादानी इतनी थी कि उसके अपने साथी व्यवसायी जितेंद्र सैनी के प्रेम प्रसंग में मददगार बनना, जो स्थानीय रिपोर्ट है, उस मददगार के चलते चालीस muslim परिवार अपना घर से बेदखल किए जा रहे हैं, उनके व्यवसाय बंद करा दिए गए। इसमें वहां बीजेपी अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के जिलाध्यक्ष भी शामिल है। भाजपा जहां मुस्लिमों के साथ लिबरल बनने के प्रयास कर रही है, muslim पसमांदा वोट के लिए प्रयास कर रही है, और वो अपने जिलाध्यक्ष की दुकान खाली कराने से नहीं रोक पा रही है, वो अपने जिलाध्यक्ष को वहां बसने से नहीं बचा पा रही है, तो लोगों का विश्वास कैसे जमेगा? आप क्योंकि मुसलमानों के सभी वर्गों से, चाहे वो पसमांदा समाज हो, चाहे वो सवर्ण समाज जो मुसलमानों में माना जाता है, या पढ़ा लिखा तबका, सबसे आप टच में रहते हैं, कैसे ये मैनेज होगा?
मुझे लगता है ये जो घटनाक्रम हो रहा है इसके दूरगामी परिणाम देश को भुगतने पड़ेंगे और न सिर्फ समाज में कट्टरता फैलेगी, क्योंकि आज ये हिंदू वर्सेस muslim है, कल को हिंदुओं में ही आपस में कोई ब्राह्मण की लड़की जाएगी दलित के साथ, या दलित की लड़की बैकवर्ड के साथ जाएगी, या उसकी लड़की अपर कास्ट में जाएगी। तो मुझे लगता है कि अगर ये कट्टरता समाज में फैलती है तो संवैधानिक संविधान की तो धज्जियां उड़ती उड़ती हैं, सामाजिक जो एक सौहार्द का ताना बाना है ये भी बिगड़ेगा। तो ये सिर्फ हिंदू वर्सेस muslim नहीं रहेगा, मुसलमान तो अपने को चलो इस डर में सुधार लेगा कि भाई जरा से अगर उससे गलती थोड़ी सी हुई, जैसे इस केस में वो मेन कल्प्रिट नहीं है, वो सिर्फ उसको मदद करने में शामिल है, जबकि उसको एंगल दे दिया गया हिंदू मुसलमान का। तो ये जो जानबूझकर ऐसा किया जा रहा है, मुझे लगता है इसके दूरगामी परिणाम देश के लिए खतरनाक होंगे और एक सभ्य समाज के विकास में सबसे बड़ा बाधा इस तरीके की कट्टरता बन के सामने उभरेगी। तो किस लाइन पे देश को ले जा रहे हैं, समाज को ले जा रहे हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि इसका जो राजनीतिक संदेश वो भी बड़ा नेगेटिव है। वो ये है कि जब पसमानदा के रीच आउट करने की बात हो रही है, प्रधानमंत्री जी खुद कर रहे हैं, और muslim समाज और इस बीजेपी के बीच ट्रस्ट बढ़े इस बात पर भी बातचीत हो रही लगातार। ऐसे टाइम पर अगर बीजेपी से जुड़े किसी नेता को भी अपने घर बचाना मुश्किल पड़ रहा है, तो मुझे लगता है कि बाकी लोगों के लिए और नकारात्मक संदेश जाएगा। और मैं एक चीज और बताता हूं आपको मिश्रा जी, कि इस देश का जो संस्कृति है और जो एक मिजाज है, जो फिलॉसफी है, जो दर्शन है, वो एक हद से कट्टरता के आगे जाने वाला नहीं है, बर्दाश्त करने वाला नहीं है। शायद जो अभी तक रिसेंटली जो जल्दी में कर्नाटक के इलेक्शन हुए हैं, अगर इतना पोलराइजेशन की पॉलिटिक्स ना की जाती तो मुझे लगता है शायद बीजेपी का जो प्रदर्शन है चुनाव में वो इतना खराब ना होता। वहां के पढ़े लिखे लोगों ने इस चीज को रिजेक्ट कर दिया। तो अति कट्टरता जो है वो घातक होती है, जो फैलाता है आखिर में उसके लिए।
मैं इसका उदाहरण आपने जिस तरीके से बताया मैं उसी तरीके से बताता हूं कि जब जब कट्टरता जिस धर्म में आई, जब जब कट्टरता जिस समाज में आई, जब जब कट्टरता जिस देश में आई, उसका पतन तय हुआ। अगर purola में जुबैद खान love jihad करता है तो रूबिका के साथ अगर घटना घटती है तो उसमें दोहरा मापदंड क्यों? मीडिया में खबर को उतनी हाइप रूबिका की खबर को क्यों नहीं दिया गया? purola की खबर दिनों रात चल रही है, कई धर्म के लोग आ जाते हैं, डी जी पी से मुलाकात करते हैं, और वो लोग मुलाकात करते हैं जिन्हें सुप्रीम कोर्ट बाउंड कर देता है कि आप धर्म से संबंधित कोई चर्चा नहीं करेंगे। ऐसे में आप क्या कहेंगे? वो लोग भी जाकर डी जी पी से शिकायत कर रहे हैं कि आप देखिए क्या हो रहा है, मजारें तोड़ दीजिए, मजारों ने कब्जा कर लिया है, uttarakhand में हल्द्वानी बंगाल बनने जा रहा है, बांग्लादेश बन जाएगा। जिस राज्य में, जिस देश में आज बाहर से आया हुआ फिलहाल बंद है, नौ साल से आपकी सरकार है तो आप रोके हुए हैं, फिर भी मुसलमान कहां से आ रहा है? कौन तय करेगा? मापदंड कौन तय करेगा?
मुझे लगता है एक भीड़ तंत्र जो है वो सरकारी फैसलों को जब नियंत्रित करने लगती है तो बहुत ही खतरनाक एक एक स्थिति पैदा होती है। दूसरा, उल्टा चोर कोतवाल के डांटे जैसा डांटे जैसा भी सामने दिखने को आता है कि खुद जैसे अभी जुबेर और इसका जो मामला था गुड़गांव के पास का था, उसमें खुद उनको अधमरा कर डाला मारते मारते, फिर थाने ले आए कि भाई इनको अरेस्ट करो। पुलिस वालों ने उनको अधमरी हाल देखी कि दो चार घंटे में तो मर जाएंगे, तो उनको जेल में डालने के दबाव बनाए, तो उनसे कहा लेके इनको जाओ। उनको पकड़ने के बजाय उनसे कहा यहाँ से लेके जाओ, तो ले जाके उनको फिर जीप में बांध बांध के आग लगा दिया। ऐसी घटनाएं और भी देखने मिल रही हैं जिसमें एक तरफा कार्रवाई करते हैं। फिर जैसे मुरादाबाद में भी था कि भाई अपने गोडाउन में कोई नमाज पढ़ रहा है, उसमें क्या आपत्ति है, आसपास के लोगों ने न सिर्फ उसकी नमाज वहां रुकवा दी बल्कि पुलिस पर दबाव बनाया कि इनको अरेस्ट भी करो। खैर पुलिस ने वहां समझदारी का काम लिया, उन्होंने कहा भाई अरेस्ट इनको क्यों करें, तो अपनी जगह के अंदर में नमाज पढ़ रहे हैं, तो खुद ही क्राइम करेंगे और अपने क्राइम के लिए अरेस्ट दूसरे कराने का दबाव बनाते हैं। तो ये जो मामला है, तो इसमें एक शासन व्यवस्था पे भी, एक सरकारी संस्थाओं पे भी भरोसा उठता है, लॉ एंड ऑर्डर पे भरोसा उठता है। तो फिर तो एक टाइम ये आता है कि लोग समझते हैं कि भाई अगर गुंडागर्दी से ही मामला सेटल होना है तो हम भी उसी लाइन पे चल पड़े। तो एक ये बड़ा फ्रेजाइल वक्त है, एक बड़ा नाजुक वक्त है जिसमें मुझे लगता है देश को इन संकीर्ण मानसिकता से ऊपर उठ के ये करना पड़ेगा कि जहां पे गैर कानूनी काम सिर्फ राजनीतिक लाभ के लिए या राजनीतिक हैसियत से तय हो रहे हैं, उसमें कहीं सरकारी संस्थानों को ऊपर उठ के करना पड़ेगा, देश की सिविल सोसाइटी को और जुडिशरी को भी सुओ मोटो इसमें एक्शन लेना पड़ेगा कि जिस लाइन पे देश को ले जा रहे हैं, क्या हम लोगों ने देखा नहीं पड़ोसी देश पाकिस्तान जो आज़ादी के टाइम पर भारत से चालीस परसेंट ज्यादा उनका इकोनॉमी का एवरेज था पर कैपिटा इनकम का, आज जो है वो बांग्लादेश नंबर तीन पे होता था, भारत नंबर दो पे होता था, पाकिस्तान नंबर एक पे होता था। कट्टरता के चलते आज बांग्लादेश नंबर एक पे आ गया, भारत नंबर दो पे रहा, पाकिस्तान नंबर तीन पे खिसक के चला गया। आज पर कैपिटा इनकम में बांग्लादेश जो बहुत डिस्टेंट तीसरे नंबर पे था वो नंबर वन पे आ गया है और पाकिस्तान नंबर वन से नंबर तीन पे चला गया है। तो कट्टर समाज का जो हालत होता है वो आपको देखने मिलता है। क्या हम इस देश को जो विश्वगुरु बनने की लाइन पे है टेक्नोलॉजी के मामले में, इकोनॉमी के मामले में, क्या हम उस समाज को पेश करना चाह रहे हैं जो समाज कट्टरता से पीड़ित हो जाए, या देश को हम अपने कल्चरल वैल्यूज को भी, अपने एक हेरिटेज को भी उस लाइन पे हम लीडरशिप अख्तियार करना चाह रहे हैं कि भाई हम सबसे पुरानी सभ्यता है और ये हमारा एक मोरल स्टैंडर्ड है, ये सबको साथ में ले चलने वाला। तो मुझे लगता है कि एक सिविल सोसाइटी को इस पे गौर करना चाहिए। जैसे मैं आपकी चिंता देख रहा हूँ इसको लेके, ऐसे सिविल समाज को, सभ्य समाज को इसमें आगे निकलना।
साहब, लगातार मैं देख रहा हूं कि आज ही की घटना एक बता दूं, आप तक शायद अभी खबर नहीं पहुंची होगी। गाजियाबाद में देर रात एक छेड़छाड़ के आरोप में muslim युवक को पकड़ा जाता है। मकनपुर गांव का रहने वाला था। मैं आपकी नॉलेज में इसलिए डालता हूं, आप muslim समाज की बातों को लेकर बेहद गरीब परिवार से था, प्रेस का काम करता था। छेड़छाड़ के आरोप में बिठाया जाता है गाड़ी में, और गाड़ी में बिठाने के बाद जब पुलिस लेकर चलती है विजयनगर थाने की, कुछ ही देर में खबर आती है कि वो मर गया। घर से स्वस्थ लेके जाते हैं, रास्ते में बताते हैं कि गाड़ी एक्सीडेंट हो गई, ना गाड़ी में चोट है ना सामने वाली गाड़ी में चोट है। मैं समझ नहीं पा रहा हूं किस ओर चल पड़े हैं, आखिर इससे मिलेगा क्या। हम अभी आप दो युवकों की चर्चा कर रहे थे, ये तो कल शाम की चश्मदीद घटना है, अभी मीडिया में आपको दिख नहीं रही होगी, जबकि एक बड़ी घटना है, पुलिस की अभिरक्षा में एक पूछताछ के लाई हुए व्यक्ति की मौत हो जाती है, सवाल खड़े हो जाते हैं। अभी अभी पता चला है कि एक सिपाही के नाम तीन सौ दो की एफ I R दर्ज करके मामले को रफा दफा किया जा रहा है। आखिर कब तक आप लोग खामोश रहेंगे, या फिर कितने मुसलमान मरवाओगे उसके बाद muslim समाज जागेगा और सवाल करेगा सरकार से, या कब पूछेगा आंखों में आंख डाल के।
अच्छा, ये मुझे घटना का अंदाजा नहीं है, लेकिन ये तो बहुत ही खतरनाक है कि जिसमें मीडिया देश का चुप है और एक सिपाही जो है किसी को जीप में बैठा के कैसे मार डालेगा, उसमें तो कोई बड़ा प्लान शामिल होगा, ज्यादा लोग शामिल होंगे। एक सिपाही किसी इतनी बड़ी घटना को अंजाम दे दे और उसको सस्पेंड करके अपना इतिश्री मान ले अपनी जिम्मेदारी का, मुझे लगता है तो बहुत ही गलत लाइन पे चीजें चल पड़ी हैं। और क्राइम जो है वो क्राइम के तरीके देखा जाना चाहिए। इसमें मैं क्लियर हूँ कि अगर चाहे वो जमीन को कब्जाने से लेके मामला हो, चाहे किसी लड़की को भगा ले जाने से लेके मामला हो, या कोई और घटना हो, इसमें किसी भी समुदाय का आदमी हो उसको बिल्कुल प्योरली क्राइम के नजरिए से देखना चाहिए और उस तक ही सीमित रखना चाहिए। अगर मेरा कोई भतीजा या भांजा या कोई और रिश्तेदार कोई गलत काम करता है तो मैं उसके लिए जिम्मेदार कैसे होऊंगा?
अब इस तरीके कुछ एम जे खान से हमारा संपर्क टूटा है, कुछ नेटवर्क इशू है, लेकिन ये समाज को बचाने के लिए सबको मिलके आगे आगे आना होगा। इस तरीके की घटनाओं का स्पेशल कवरेज न्यूज पूरी तरीके से विरोध करता है। देश में देश में इस तरीके की घटनाएं ना बढ़ चढ़कर दिखाई जाए जिससे समाज बटे। समाज को रोकने के लिए, समाज को आपसी भाईचारा कायम करने के लिए ना मैं जुबैद का साथी हूं, ना मैं रूबिका का साथी हूं, ना मैं मोहर सिंह का साथी हूं, ना राम सिंह का साथी हूं। मैं उस सभी घटनाओं का सच्चा साथी हूं जहां समाज को बढ़ने के लिए विकराल रूप दिया जा रहा हो, समाज के रोजगार की बात हो रही हो, समाज के उत्थान की बात हो रही हो, जहां पतन की बात होती हो, उस घटना से स्पेशल कवरेज न्यूज पूर्ण रूपेण अपना समर्थन नहीं करता है। आइए मिलकर इस समाज को बचाएं। आप और हम सब मिलेंगे तभी ये समाज बचेगा। इस वीडियो को अगर आप पसंद करते हो तो शेयर जरूर करें ताकि समाज को बचाया जा सके। नमस्कार।